Get, get, get on my head. Get, get, get on my head. Get, get, get on my
This video is only for education entertainment purposes. मैं इसमें प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, ये मेरा एक्सपीरियंस, मेरे क्लाइंट्स का experience. Instagram Mohit Parwanna fitness online training के लिए मुझे मैसेज कर सकते हैं। So welcome back guys. Strength के लिए ऐसे कौन से सार्म्स हैं जो नंबर वन काम करते हैं? बहुत सारे लड़के मेरे से पूछते रहते हैं, भैया स्ट्रेंथ के लिए सार्म्स बताओ, हमारा पावर लिफ्टिंग गोल है, हमारा आठ वीक्स में, टेन वीक्स में, ट्वेल्व वीक्स में या फोर वीक्स में हमारा पावर लिफ्टिंग आ रहा है, तो वो मुझे स्ट्रेंथ के लिए कोई ऐसा सार्म बताओ, ठीक है। सिलेक्टिव एंड्रोजन रिसेप्टर मॉड्यूलेटर, देखिए आपको मैं बता दूं स्ट्रेंथ के लिए सबसे बढ़िया सार्म है रेड 140। जिसने भी ट्राई किया उसको पता है ये एनाड्रॉल का भी बाप है इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेंथ, ठीक है। रेड 140 से ऊपर स्ट्रेंथ में कोई भी सार्म नहीं है, ठीक है। अगर आप स्टेरॉइड की बात कर रहे हो तो उसमें ऑफ कोर्स एनाड्रॉल, ठीक है, हेलोटेस्ट, ये सब है, बट रेड 140 इन सार्म्स फैमिली। देखो मैं तो पावर लिफ्टिंग नहीं करता, मैं तो बॉडी बिल्डिंग टाइप ट्रेनिंग करता हूँ, हाइपरट्रॉफी के लिए बिल्कुल कम मॉडरेट वेट से ट्रेन करता हूँ, मोस्टली मशीन्स यूज करता हूँ। बट अगर आपका पावर लिफ्टिंग गोल है तो मेरे काफ़ी फॉरेन के, ऑस्ट्रेलिया के भी कुछ क्लाइंट्स हैं जो रेड 140 जिनको मैंने रिसर्च करवाया है, उनका प्रेप के दौरान उनको अमेजिंग रिजल्ट्स मिले हैं, अमेजिंग, ठीक है। आपकी स्ट्रेंथ बहुत बढ़ती है। मैंने जब फर्स्ट टाइम रेड यूज किया था, बाप रे, जो मेरी स्ट्रेंथ लेवल बढ़ी थी मैं आपको बता नहीं सकता। थर्टी थर्टी के जी बेंच प्रेस में थर्टी के जी ऐड करना is not a joke, it's not a joke. Thirty K G bench में ऐड किया था मैंने, you can imagine one twenty K G का मैं बेंच तब लगा रहा था ड्यूरिंग रेड 140 साइकिल। और इसकी स्ट्रेंथ आप मेंटेन कर सकते हैं जब आप प्रॉपर पीसीटी करते हैं। तो प्रॉपर पीसीटी के लिए, प्रॉपर पीसीटी के लिए मैंने वीडियो ऑलरेडी इस चैनल पे बनाई हुई है, विजिट करें, आपको मिल जाएगी, जहां मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा पीसीटी सार्म्स की किस तरह की जाती है, जिससे आप 90 to 90% of the gains, 90 to 95% of the gains आप मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो पसंद आएगी लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। बहुत ही अमेजिंग वीडियोस आ रही है और मेरा ट्रेनबोलोन का एक्सपेरिमेंट चल रहा है, इंस्टाग्राम पे जाके फॉलो कर लो। डे बाय डे सारी सीरीज चल रही है। मसल साइंस लैब पे मैं लॉन्ग वीडियोस भी बना रहा हूँ ट्रेन एक्सपेरिमेंट पे, ठीक है। ऑनलाइन कोचिंग के लिए इंस्टाग्राम या व्हाट्सएप कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। Stay sexy.